ओम शांति। आज का वरदान छत्तीसवां दिन एंड परमात्मा पिता आज हमें यहाँ पे दिला, याद दिला रहे हैं। कई दिनों से परमात्मा पिता के जो ब्लेसिंग्स हैं, जो वरदान है, उसमें यही बता रहे हैं कि एक युद्ध के मैदान पर हर प्रकार की सेना होती है। कोई होते हैं महारथी जो होते हैं हाथी के ऊपर, कुछ होते हैं घोड़सवार होते हैं जो घोड़े के ऊपर होते हैं, और कुछ प्यादे होते हैं जो कि चलते रहते हैं आस्ते आस्ते। तो हर एक की अपनी अपनी वैल्यू है, हर कोई इंपॉर्टेंट है, लेकिन हर एक की अपनी अपनी शक्ति है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इस आध्यात्म की जर्नी जो है हमारी, ये जो यात्रा है, इसके अंदर हम बन जाएं प्यादे से घुड़सवार, घुड़सवार से हम एडवांस होकर के बन जाएं जो कि कहते हैं महारथी, जो कि हाथी के ऊपर होते हैं, शक्तिशाली होते हैं, सब कुछ देख सकते हैं, दूर दूर तक देख पाते हैं सब कुछ वो। तो उनकी दूरदर्शिता के कारण वो आगे बढ़ते हैं लाइफ में, और वही नहीं, वो आजू बाजू जो है उन सबको सपोर्ट करते हुए चलते हैं, और आजू बाजू जो है उनकी तरफ से भी उनको प्रोटेक्शन, सेफ्टी भी मिलती है। तो अब रूहानियत में क्या है इसका? तो परमात्मा कहते हैं वरदान में, सदा उमंग उत्साह में रह चढ़ती कला का अनुभव करने वाले महावीर भवा। सदा उमंग उत्साह में रहने वाले कौन होते हैं? हमारी लाइफ सोसाइटी में अगर आप देखें तो कुछ आत्माएं होती हैं जिनको किसी को बोलना नहीं पड़ता कि आप आगे करो, अच्छा करो, आप अच्छे हो, आप और आगे बढ़ सकते हो। और कुछ आत्माएं होती हैं जिनको घड़ी घड़ी आपको बोलना पड़ता है कि हाँ तुम आगे बढ़ सकते हो, तुम आगे जा सकते हो, तुम अच्छे हो। और कुछ एक ऐसी आत्मा होती हैं जो सदा ही होती हैं कि नहीं मैं कर नहीं सकती, मुझे नहीं है, तो आपको उनको धक्का मारना पड़ता है, हो सकता है आपको उनको सपोर्ट भी करना पड़े। तो वो प्यादे हो गए और घुड़सवार आप पहचान गए, बार बार बोलना पड़ता है। और हो गए महारथी जो हो गए जिनको कुछ बोलना नहीं पड़ता, वो मस्त चलते रहते हैं, है ना। तीर बाण उनको लगते हैं, दुनिया की चीज़ें बोल लोग बोलते हैं, कोई भाला फेंकता है, कोई कुछ करता है, है ना। तो लोगों की अच्छी बातें बुरी बातें सब आती हैं उनकी तरफ, है ना। तो लेकिन उनको कोई असर नहीं पड़ता, वो मस्त चलते रहते हैं अपने। तो परमात्मा यहाँ भी कहते हैं कि आध्यात्म की जो जर्नी है, जो ये रास्ता है, इसमें भी ऐसा ही है। लेकिन परमात्मा चाहते हैं कि हम क्या बन जाएं, हम प्यादे से घुड़सवार, घुड़सवार से एडवांस होकर के हम बन जाएं महारथी। तो वो उसके विस्तार में चलते हैं। महावीर बच्चे हर सेकंड हर संकल्प में चढ़ती कला का अनुभव करते हैं, वो कभी रुकते नहीं हैं। पिछले वरदान में भी हमने देखा था, कोई युद्ध के मैदान में कभी कोई रिट्रीट नहीं करता, पीछे नहीं हटता, वो चाहे हार हो रही हो जीत, और वो आगे बढ़ता जाता है और कभी भी उस मैदान को छोड़ के नहीं जाता। तो महावीर बच्चे भी क्या होते हैं, गिरते हैं उठते हैं, गिरते उठते हैं, उनके ऊपर वार होता है, लोग कुछ बोलते हैं उल्टा सीधा, लेकिन वो आगे बढ़ते रहते हैं। महावीर बच्चे हर सेकंड हर संकल्प में चढ़ती कला का अनुभव करते हैं, वो अपने आप को रिफॉर्म करते रहते हैं, परिवर्तन करते रहते हैं अपनी सोच को, ताकि वो क्या कर पाए, वो परमात्मा के अनुसार चल पाए और अपने आप को चढ़ती कला, तेरे बाणे सर्वत्ता भला, मतलब कि वो चढ़ती कला में जब चढ़ते हैं, परमात्मा से उनका कनेक्शन रहता है, तो वो सर्व का भला कर पाते हैं। क्योंकि परमात्मा किसी को इंस्ट्रूमेंट बना करके, किसी को निमित्त बना करके ही इस्तेमाल करता है दुनिया में अच्छा ही लाने का।
उनकी चढ़ती कला सर्व के प्रति भला अर्थात कल्याण करने के निमित्त बना देती है। तो आप क्या उस प्रकार की आत्मा जो कि सिर्फ़ अपना नहीं सोच करके, प्यादा सिर्फ़ अपना सोचते हैं, घुड़सवार कुछ कुछ समय अपना सोचते हैं, फिर औरों के बारे में सोचते हैं, फिर थक जाते हैं, फिर अपना सोचते हैं। और जो महावीर होते हैं वो सदा ही अपना तो करते ही रहते हैं, लेकिन औरों का भी भला करते चलते रहते हैं। तो उन्हें रुकने व थकने की अनुभूति नहीं होती। महावीर को कभी थकावट नहीं होती है, वो भरपूर होता है, शक्तिशाली होता है ज्ञान से और योग से। वे सदा अथक, सदा उमंग उत्साह में रहने वाले होते हैं। वो कभी थकते नहीं हैं। वो औरों को भी उमंग उत्साह में लाते हैं और खुद भी सदा चलते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। कोई चीज़, कोई वार उनको रोकता नहीं है, कोई इनको चीज़ रोक नहीं सकती, चाहे वातावरण हो, चाहे लोग हों, कुछ कह नहीं सकते। रुकने वाले को घुड़सवार, जो रुकता है पानी पीने के लिए, शक्ति भरने के लिए, वो घुड़सवार हो गया। रुके थोड़ी देर, थोड़ा सा मेडिटेशन किया, थोड़ा सा आपने ज्ञान को लिया, फिर से फिर से सेवा में लग गया आप, फिर से औरों का भला करने में लग गए। लेकिन महावीर जो होते हैं वो कभी रुकते नहीं हैं। थकने वाले को प्यादा, थक गए, थोड़ी देर आराम कर लिया, अपने सारे अस्त्र शस्त्र उतार दिए, सो गए कुछ समय के लिए, फिर उठे, ताकत भरी, फिर चलना शुरू किया, वो हो गए प्यादे। स्पिरिचुअलिटी में भी ऐसे होते हैं, हर प्रकार के, ब्रह्मा कुमारी में भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं, हम में से भी कुछ अलग अलग प्रकार के हैं, कोई प्यादे हैं, कोई घुड़सवार हैं, कोई आपके महावीर हैं, हाथी हैं, जो कि चढ़ते रहते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, रुकते नहीं हैं। तो परमात्मा कहते हैं थकने वाले को प्यादा और जो सदा चलने वाले हैं उनको महावीर कहा जाता है। उनकी माया के किसी भी रूप में आंख नहीं डूबती। वो चलते रहते हैं, चाहे इधर से कोई आकर्षण मूर्त कोई चीज़ आई, लेकिन उनको पता है कि मुझे सीधा चलना है। सामने बहुत सारे विघ्न है, लेकिन उनको सब कुछ महावीर बन करके उनको बोलते हैं ना, जैसे हाथी चलता है तो सारे पेड़ वेड़ सब कुछ इधर उधर हट जाते हैं, सारे हटा देता है उनको सूंड से, इतनी ताकत होती है। तभी गणेश जी की दिखाते हैं मूर्ति में, गणेश जी को हाथी का दिखाते हैं, क्योंकि वो विघ्न विनाशक होते हैं। तो वो लाइफ में कोई भी परिस्थिति आई, कोई भी व्यक्ति आया, लेकिन उनको कुछ असर ही नहीं पड़ता। उनको पता है उनका एम क्या है, उनका ऑब्जेक्ट क्या है, और वो फटाफट स्पीड में आगे बढ़ते रहते हैं अपनी पेस में, कभी रुकते नहीं किसी के लिए। तो वो कभी किसी के लिए भी नहीं रुकते हैं, वो अपना चलते रहते हैं। उनको सब लोग फॉलो करते हैं, उनके पीछे पीछे छुप छुप के चलते हैं उनके पीछे, क्योंकि पता है कि उनके अंदर ताकत है, वो बचा सकते हैं। तो महावीर वो हो गया आत्मा, क्योंकि उनको किसी चीज़ से डिस्ट्रैक्शन नहीं है। तो ये नहीं कि अगर हाथी इधर से उधर भागो तो सारी की सारी सेना इधर की उधर हो गई। तो हाथी अगर सीधा चलता रहता है, महावीर सीधा चलता रहता है, तो सारी सेना पीछे चलती रहती है। तो महावीर सदा स्ट्रांग रहता है, इसलिए उनकी माया से किसी भी रूप में आंख नहीं डूबेगी। वो इधर उधर नहीं भागेंगे देख के क्या चीज़, आकर्षण नहीं होगा उनको किसी चीज़ से। वो सदा सीधा चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, साधारण रहेंगे, सिंपल रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। तो आप किस प्रकार की आत्मा है, आप भी आकर के ब्रह्मा कुमारी में मेडिटेशन सीखें और वहाँ पे अपने आप को पहचानें कि आप कौन है, आपके अंदर कौन सी शक्तियाँ हैं। इसी के साथ ओम शांति।